यूट्यूब के सभी दर्शकों का इस चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पिछले दो वर्ष में भारत वर्ष में ही नहीं, बल्कि विश्व में कोरोना इतना प्रभावित किया कि सिर्फ आर्थिक क्षति ही नहीं हुई, बल्कि शैक्षणिक क्षति भी हुई और पूरा विश्व परेशानी में पड़ गया। आज भगवान की कृपा है कि सभी सुखमय जीवन बिता रहे हैं, लेकिन पिछले दो वर्ष में जितना क्षति हुई उसे पूरा करने में समय लगेगा। मैं आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहूँगा कि आने वाला समय शांतिपूर्वक और सुखमय व्यतीत हो। लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि कोरोना से मुक्ति मिल गई। भारतवर्ष अभी ठीक स्थिति में है, लेकिन विदेशों में देखा जा रहा है कि कहीं-कहीं कोरोना प्रभावित है। हमें अभी भी सावधानी और सतर्कता बरतने की आवश्यकता है, इस बात को समझने की आवश्यकता है। और अंत में मैं आप सभी के लिए एक गाना लेकर आया हूँ जो पूरे विश्व में काफ़ी चर्चित हुआ है। गाना एक सूफी है, मेरे Rashke Qamar. आइए इस गाना को सुना जाए। मज़े मज़े में वो कुछ ऐसा कह गईं, पर वो होश में ना कह पाती, पर जिस अंदाज में वो कह गईं, कसम खुदा की मज़ा आ गया। इस गाना का तात्पर्य यह है कि एक सुंदर स्त्री पर दर्शाया गया है और सुंदर स्त्री को देखकर चांद भी रस करता है, जलता है। तो आइए इस गाना को सुना जाए।
ऐसे लहरा के तू रूबरू आ गई, ऐसे लहरा के तू रूबरू आ गई, धड़कने बेतहाशा तड़पने लगी, धड़कने बेतहाशा तड़पने लगी, तीर ऐसा लगा, दर्द ऐसा जगा, तीर ऐसा लगा, दर्द ऐसा जगा, चोट दिल पे वो खाई, मज़ा आ गया। मेरे Rashke Qamar, मेरे Rashke Qamar, तूने पहली नज़र, जब नज़र से मिली, मज़ा आ गया। आँख में थी हया हर मुलाकात पे, आँख में थी हया हर मुलाकात पे, सुर्ख आरिज हुए बस एक ही बात पे, उसने शर्मा के मेरे सवालात पे, उसने शर्मा के मेरे सवालात पे, ऐसे गर्दन झुकाई, मज़ा आ गया। मेरे Rashke Qamar, मेरे Rashke Qamar, तूने पहली नज़र, जब नज़र से मिलाई, मज़ा आ गया। आँख में थी हया हर मुलाकात पे, सुर्ख आरिज हुए बस एक ही बात पे, उसने शर्मा के मेरे सवालात पे, ऐसे गर्दन झुकाई, मज़ा आ गया। बहुत बहुत धन्यवाद। अंत में मैं कहना चाहूँगा कि अभी कोरोना समाप्त नहीं हुआ है, हम सभी को सावधानी और सतर्कता बरतने की आवश्यकता है। बहुत बहुत धन्यवाद।